नमस्कार, मैं Lakhan Salvi और आप देख रहे हैं Daily Rajasthan. राजस्थान पंचायती राज के अंतर्गत पंचायत समिति सदस्य व जिला परिषद सदस्यों के चुनाव होने वाले हैं। साथ ही प्रधान व जिला प्रमुख, उप प्रधान व उप जिला प्रमुख भी चुने जाएंगे। बात करें उदयपुर जिले के गोगुन्दा व सायरा पंचायत समिति क्षेत्र की, तो दोनों ही पंचायत समिति क्षेत्रों में सत्रह सत्रह वार्ड है, यानी सत्रह पंचायत समिति सदस्य सायरा से लड़ेंगे, वहीं सत्रह पंचायत समिति सदस्य गोगुंदा पंचायत समिति के होंगे। तो इन चौंतीस वार्डों के लिए पंचायत समिति सदस्यों के लिए चुनाव होने जा रहे हैं। तेईस नवंबर को यहां मतदान होंगे। वहीं 4 नवंबर से जो है नामांकन की प्रक्रिया आरंभ हो गई। नामांकन की बात करें तो 4 तारीख को एक भी नामांकन नहीं हुआ, 5 को भी नहीं हुआ, 6 नवंबर को भी कोई नव-, कोई नामांकन नहीं हुआ। आज 7 नवंबर है और आज कई वार्डों से जो है, अ, प्रत्याशियों ने, चुनाव लड़ने के इच्छुक लोगों ने नामांकन पत्र प्रस्तुत किए हैं। किस पार्टी के किस उम्मीदवार ने किस वार्ड से नामांकन पत्र प्रस्तुत किया है, इसके बारे में हम आप जो है अगले वीडियो में देख पाएंगे। Daily Rajasthan पर आज शाम को ही वीडियो अपलोड कर दिया जाएगा। इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं कि गोगुंदा पंचायत समिति के 17 जो वार्ड है, ये वार्ड क्षेत्र कौन-कौन से हैं और पहले यहाँ पर कौन पंचायत समिति सदस्य थे और वर्तमान में हर वार्ड में किस ग्राम पंचायत के कौन-कौन से गांव आ रहे हैं। तो सिलसिलेवार जानते हैं गोगुंदा पंचायत समिति के 17 वार्ड जो है उनके क्षेत्र कौन से हैं, कौन सी ग्राम पंचायतें इन वार्डों में शामिल है। सबसे पहले बात करते हैं वार्ड नंबर 1 की। वार्ड नंबर 1 सामान्य महिला आरक्षित सीट है और इस वार्ड की बात करें तो इसमें दो ग्राम पंचायतों के भाग है, झाडोली ग्राम पंचायत और जसवंतगढ़ ग्राम पंचायत। झाडोली ग्राम पंचायत में हाल ही में पद्माराम गमेती सरपंच चुने गए जो भाजपा समर्थित है। वहीं जसवंतगढ़ में खमानी बाई congress समर्थित सरपंच चुनी गई है। यहाँ पर सामान्य महिला की सीट है पंचायत समिति सदस्य के लिए और यहाँ कांटे की टक्कर जो है होती हुई दिखाई दे रही है। वार्ड संख्या 2 की बात करें तो ये जसवंतगढ़ का कुछ हिस्सा और ओबरा कला का कुछ हिस्सा, ये मिलकर जो है पंचायत समिति सदस्य यहाँ से जिताएंगे। ये क्षेत्र यहाँ पर बन रहा है और यहाँ एसटी महिला की सीट जो है वो आरक्षित है। वार्ड संख्या 3 में रावलिया कला ग्राम पंचायत के वार्ड नंबर 1 से 7 व रावलिया खुर्द ग्राम पंचायत शामिल है। यहाँ से पिछली बार राव मादड़ा के भोपाल सिंह राव ने चुनाव जीता था। इस बार ये सीट एसटी महिला के लिए आरक्षित है। वार्ड संख्या 4 में मोड़ी ग्राम पंचायत के वार्ड संख्या 1 से 4 व विजय बावड़ी तथा मदारडा ग्राम पंचायत शामिल है। इस बार इस सीट पर जनरल महिला चुनाव लड़ सकेगी। वार्ड संख्या 5 मोड़ी ग्राम पंचायत के कुछ वार्ड शामिल है और इसी में वार्ड में जो देखा जाए तो रावलिया कला ग्राम पंचायत के कुछ वार्ड इसमें शामिल है। ये सीट सामान्य ओपन थी। इस वार्ड में भाजपा के पुष्कर तेली ने चुनाव जीता था। इस बार इस सीट पर एसटी महिला चुनाव लड़ सकेगी। वार्ड संख्या छह में गोगुंदा वार्ड पंचायत है। ये सीट एसटी के लिए आरक्षित है, ओपन सीट है। इस सीट पर गोगुंदा के भाजपा के डीसी मेघवाल ने पहले चुनाव जीता था और इस बार जो है ये सीट एसटी आरक्षित है, ओपन सीट। कयास ये लगाए जा रहे हैं कि गोगुंदा की इस सीट पर पूर्व उप प्रधान पप्पू राणा भील की पत्नी को टिकट मिल सकता है। वहीं कांग्रेस से हाल ही में चुनाव लड़े मोहनलाल गमेती को टिकट दिया जा सकता है। वार्ड संख्या सात में दादिया ग्राम पंचायत व जाडोली के कुछ वार्ड शामिल है। इसके साथ ही अंबावा के कुछ वार्ड भी इसमें है। यह सीट अनुसूचित जनजाति के लिए ओपन सीट थी। इस सीट से सिवड़िया के भाजपा के किशन लाल गमेती चुनाव जीते थे, जो इस बार फिर से दादिया के सरपंच चुने गए हैं और इस बार ये सीट एसटी आरक्षित है, यहाँ से कोई भी चुनाव लड़ सकता है। वार्ड संख्या आठ में काछवा ग्राम पंचायत व पाटिया ग्राम पंचायत के वार्ड एक से तीन तथा वार्ड संख्या सात शामिल है। इस बार इस सीट पर जनरल चुनाव लड़ सकेगा। इस सीट पर भाजपा के मंडल अध्यक्ष लक्ष्मण सिंह जाला ने दावेदारी ठोक दी है। यहाँ पर किशन सिंह चदाना ने भी दावेदारी जताई है। हालांकि अभी स्पष्ट नहीं है कि कांग्रेस से यहाँ पर कौन उम्मीदवार होंगे। वार्ड संख्या नौ में बगड़ुंदा व मजावत ग्राम पंचायत शामिल है। इस बार ये सीट एसटी आरक्षित है और यहाँ से भाजपा की ओर से दिलीप गमेती, जो कि बगड़ुंदा ग्राम पंचायत की सरपंच के पुत्र हैं, वो यहाँ से चुनाव लड़ सकते हैं। उन्होंने दावेदारी रखी है। वार्ड संख्या दस में पाटिया व मोरवल ग्राम पंचायत शामिल है। ये सीट एसटी ओपन सीट थी। पिछली बार यहां से भाजपा के पप्पू राणा भील ने चुनाव जीता था, जो उप प्रधान बने थे। इस बार ये सीट सामान्य वर्ग के लिए आरक्षित है। यहां से कौन चुनाव लड़ेगा, देखिए आप अगली रिपोर्ट में। वार्ड संख्या 11 में चाठिया खेड़ी वे और नाल ग्राम पंचायत के वार्ड शामिल है। पिछली बार यह सीट एसटी महिला आरक्षित थी। इस बार भी ये सीट एससी एसटी की महिला के लिए आरक्षित है। वार्ड संख्या 12 में चाटियाखेड़ी ग्राम पंचायत व मजावड़ी का हिस्सा शामिल है। ये सामान्य ओपन सीट थी। इस सीट पर कांग्रेस के रामेश्वर चौधरी ने चुनाव जीता था। इस बार इस सीट ये जो है एसटी का कोई भी यहाँ पर चुनाव लड़ सकेगा। वार्ड संख्या तेरह की बात करें तो पड़ावली कला ग्राम पंचायत व अंबावा के कुछ वार्ड शामिल है। पाडलो का चोरा जो नई ग्राम पंचायत बनी है उसके वार्ड भी कुछ इसमें शामिल हो सकते हैं। इस सीट पर इस बार सामान्य वर्ग का उम्मीदवार चुनाव लड़ सकेगा।
कयास लगाए जा रहे हैं कि पड़ावली कला से यूथ congress के जिलाध्यक्ष और पूर्व उप प्रधान गोगुंदा के abhimanyu singh jhala जो है चुनाव लड़ सकते हैं। वहीं वार्ड संख्या 14 में पड़ावली खुर्द व बास के वार्ड शामिल है। ये जनरल महिला के लिए आरक्षित सीट है। वार्ड संख्या 15 में छाली व मादा ग्राम पंचायत शामिल है। ये सीट ओबीसी वर्ग के लिए आरक्षित है और यहाँ पर पूर्व नेता प्रतिपक्ष रहे congress के रामेश्वर चौधरी वो यहाँ से दावेदारी जता सकते हैं। यहाँ पर congress के कई लोगों की नज़र है। अब देखा ये जाना है कि यहाँ से कौन किसको टिकट मिलता है और कौन यहाँ से चुनाव लड़ेंगे। वार्ड संख्या 16 में वार्ड वास ग्राम पंचायत व मादड़ा ग्राम पंचायत के कुछ हिस्से शामिल है। साथ ही वीरपुरा ग्राम पंचायत के का भाग भी इसमें है। नवगठित ग्राम पंचायत कुकड़ा खेड़ा के कुछ वार्ड भी इसमें शामिल होंगे। ये सीट एसटी वर्ग के लिए आरक्षित सीट है। एसटी वर्ग का कोई भी यहाँ से जो है चुनाव लड़ सकेगा। वार्ड संख्या 17 में वीरपुरा के और समीजा के कुछ वार्ड शामिल है। यह एससी की महिला के लिए आरक्षित सीट है। एकमात्र ये सीट है जो एससी के लिए है और यहाँ से एससी की महिला चुनाव लड़ सकती है। अब बात करें प्रधान पद की दावेदारी की, बहरहाल congress व भाजपा से किसी की भी स्पष्ट दावेदारी सामने नहीं आई है। कयास है कि विधायक प्रताप गमेती के परिवार से किसी महिला को दावेदारी हो सकती है। साथ ही पूर्व उप प्रधान pappu rana bhil की पत्नी को भी चुनाव लड़वाया जा सकता है। उधर congress से फिलहाल प्रधान पद की दावेदारी को लेकर कहीं कोई चर्चा सुनने में सामने नहीं आई है। बात करें उप प्रधान पद की, तो उप प्रधान के लिए पूर्व उप प्रधान abhimanyu singh jhala की दावेदारी नजर आ रही है। उनकी तैयारियां जो है वो कहीं न कहीं नजर आ रही है। वहीं पूर्व नेता प्रतिपक्ष रामेश्वर चौधरी जो है वो छाली व मादा वाली वार्ड संख्या 16 की ओबीसी सीट पर दावेदारी जता सकते हैं। वहीं नारायण पालीवाल व राम सिंह चंदाना भी जो है कहीं न कहीं से चुनाव लड़ सकते हैं। अब देखा जाना है कि 8 तारीख को तो कहीं पे भी आवेदन होंगे नहीं। 8 तारीख 8 नवंबर को रविवार होने की वजह से आवेदन यानी नामांकन नहीं हो सकेंगे। 9 तारीख को अंतिम दिन है और 9 तारीख को ज़्यादा से ज़्यादा नामांकन होंगे और 9 तारीख शाम तक स्पष्ट हो जाएगा कितने लोग नामांकन करते हैं और 11 तारीख से ये स्पष्ट हो जाएगा कि कौन लोग हैं जो चुनाव लड़ेंगे, कौन कहां से चुनाव लड़ रहा है, किसने जताई है दावेदारी, किसने भरा है नामांकन। देखिए अगले वीडियो में।
ए भाई सब्सक्राइब करो Daily Rajasthan चैनल को।
आप सभी Daily Rajasthan चैनल को सब्सक्राइब करो।